वाकतेशवेंच let's discuss this question इस कैपिलेरी is dipped into liquid and the level of the liquid inside and outside are same then the angle of contact is तो ये चार options में से choose करना है क्वान सा सही होगा question यह कहार है कि एक कैपिलेरी ट्यूब को अगर हम लोग डुबाते हैं liquid में इस तरह से लेवल of liquid इंसाइड and outside are same, मतलब की पानी बस यहीं तक है, इसके उपर गया ही नहीं है, ठीक है, तो इसका मतलब समझो, पहले तो formula समझो, formula जो height rise जो यहां पर है capillary में, इस height rise का value कितना होता है जिसे ये capillary tube को तुमने डुबा दिया तो जब इस capillary tube को डुबा दिया तो ये जो height में यहाँ rise हुआ है ये height rise होता है 2t cos theta upon rho g small r ये height rise 2t cos theta upon rho g small r तो t यहाँ पर surface tension है cos theta में theta contact angle है actual में ये जो tangent बनेगा ना surface का कर्व का इस contact surface के साथ इसको बलेंगे angle of contact और small g इसका radius है tube का ठीक है तो अगर मालो हम यहाँ पर ऐसा समझते हैं कि level of liquid inside and outside are same तो इसका क्या मतलब है इसका मतलब की h 0 h 0 मतलब cos theta 0 cos theta 0 कहना है और तो थीटा का value क्या हो गया 90 लिए ठीक है actual में जब हम डुबाते हैं capillary को तो उसमें बाहर का जो level है उससे h उपर यह चड़ गया तो यह formula होने लगाया अब question में ही बहुन दिया है कि h का value ही नहीं क्यों क्योंकि lecabillary tube के अंदर का height और बाहर का height सेम है तो वो तब ही ना होगा जब h 0 होगा h 0 होगा मतलब की cos theta का value 0 होगा radius of the tube तो 0 है नहीं surface tension rho g यह सब तो 0 नहीं अब तो cos theta ही तो 0 होगा cos theta 0 होगा मतलब की theta का value क्या होगा 90 degrees और theta का value 90 degrees होने के बाद हम ऐसा कह सकते है यहां पर जो angle of contact बनेगा that will be 90 degrees ओके आप आप वी बर्शन समझ पाएंगे थैंक्यू समझ पाएंगे थैंक्यू समझ पाएंगे